हेलो एवरीवन, आज हम क्लास ट्वेल्थ का एक और चैप्टर समझेंगे, The ENEMY. अब इस चैप्टर में उस टाइम की बात है जब जापान और अमेरिका के बीच वॉर चल रही थी। तो उसमें क्या होता है कि ड्यूरिंग द वॉर एक अमेरिकन सोल्जर, अ, जो कि वाउंडेड होता है, घायल होता है, काफ़ी चोटें आई होती हैं उसको, और वो समंदर के रास्ते से एक बीच पर आकर, अ, बहकर आ जाता है। अब होता क्या है कि वो बहुत ही वाउंडेड था, काफ़ी चोटें थी, बुलेट लगी हुई थी, एक गोली लगी हुई थी उसको, तो, अ, वो उस बीच पर आता है। अब इससे पहले कि मैं आगे का बताऊँ, मैं आपको ये बता देती हूँ कि डॉक्टर सदाओ के बारे में, जो कि नेक्स्ट एक मेन कैरेक्टर है। अब डॉक्टर सदाओ के बारे में मैं ये बताऊँगी आपको कि चाइल्डहुड में उनके फादर के साथ उनका रिलेशनशिप ऐसा था कि उनके फादर काफ़ी स्ट्रिक्ट थे, कभी हँसते खेलते नहीं थे अपने बच्चे के साथ। तो वो मतलब काफ़ी सिंसेयर भी थे। वो ये चाहते थे कि मेरा बेटा बड़ा होके बहुत अच्छा सक्सेसफुल पर्सन बने, तो इसलिए वो कभी हँसी मजाक नहीं करते थे अपने बच्चे के साथ, बहुत से सीरियस से रहते थे और वो ये चाहते थे कि वो बहुत बड़ा फेमस डॉक्टर बने। तो इसी के लिए वो क्या करते हैं, वो सदाओ को अमेरिका आठ साल पढ़ने के लिए भेजते हैं। अब वो आठ साल अमेरिका में पढ़ाई पूरी करके डॉक्टर सदाओ वापस जापान आते हैं और बहुत अच्छे एक सर्जन, बहुत अच्छे डॉक्टर बन जाते हैं। काफ़ी फेम नेम उनका हो जाता है, तो काफ़ी फेमस हो जाते हैं और उनके फादर ये खुशी फॉर्चुनेटली देख पाते हैं और उसके कुछ टाइम बाद वो उनकी डेथ हो जाती है, डॉक्टर सदाओ के फादर की डेथ हो जाती है। तो, अ, डॉक्टर सदाओ जापान, अ, अमेरिका में जब पढ़ने गए थे आठ साल के लिए, तो वहाँ उनकी मुलाकात एक लड़की से होती है जिसका नाम होता है हना। अब वो हना से मैरिज करना चाहते थे, शादी करना चाहते थे, लेकिन वो पहले ही अश्योर होना चाहते थे कि हना एक जापानीज़ ओरिजिन की गर्ल है, जापानीज़ गर्ल है, क्योंकि अगर वो अमेरिकन गर्ल से शादी करेंगे तो उन्हें पता था कि उनके पेरेंट्स, उनके फादर कभी अलाउ नहीं करेंगे। तो वो पहले अच्छे से अश्योर होते हैं और जापान आकर अपनी पढ़ाई के बाद हना से शादी करते हैं। हना भी एक डॉक्टर ही थी। तो अब वापस आते हैं उसी बात पर कि, अ, जो बीच पर अमेरिकन सोल्जर जो कि बीच पर पहुंचता है, घायल है। अब वहाँ पर बीच पर कौन सैर कर रहा होता है, कौन वॉक कर रहे होते हैं? डॉक्टर सदाओ और उनकी वाइफ वो वॉक कर रहे होते हैं। अब उस सीन की बात कर रहे हैं। अब डॉक्टर सदाओ का घर बीच के बिल्कुल पास था, तो उस टाइम की बात कर रहे हैं कि जब वो हस्बैंड और वाइफ सैर कर रहे होते हैं तो तब उन्हें दूर से दिखता है कि बीच पे एक वाउंडेड पर्सन है, एक घायल पर्सन है जो कि लड़खड़ाते हुए चल रहा है और वो उसे जैसे कि वो डॉक्टर हैं तो उनको ये पहली चीज़ अपनी नज़र आती है कि अगर वो इंसान फिट नहीं नज़र आ रहा है, हेल्दी नज़र नहीं आ रहा है, तो वो उसकी तरफ जाते हैं कि हम उसकी किसी तरीके से हेल्प कर पाएँ। तो दोनों हस्बैंड वाइफ उस पर्सन की तरफ जाते हैं। तो जैसे ही वो उस तरफ जाते हैं, वो देखते हैं कि वो इंसान बहुत ही मुश्किल से लड़खड़ा के चल रहा था और वो एकदम से नीचे गिर जाता है। अब वो उसको देखते हैं, जैसे ही उसके नज़दीक पहुंचते हैं तो वो देखते हैं कि उसकी यूनिफॉर्म से उन्हें पता चलता है कि वो तो एक अमेरिकन सोल्जर है। अमेरिकन सोल्जर है तो उस वक्त वॉर चल रहा था जापान और अमेरिका के बीच। तो एक बार तो उनके माइंड में ये पॉइंट आता है कि हम अपने ENEMY की, हम अपने दुश्मन की मदद कैसे कर सकते हैं, क्योंकि अमेरिका अटैक कर रहा था और हिरोशिमा नागासाकी पर अटैक हो चुका था। तो उस माइंड में उनके वो बात आ जाती है। लेकिन साथ ही साथ उन दोनों के माइंड में फिर ये बात भी आती है कि we are doctors first, we are humans first. हम सबसे पहले इंसान हैं, डॉक्टर हैं, और हमने ये स्टार्टिंग में ओथ ली थी, कसम ली थी कि हम सभी इंसानों की सेवा करेंगे, उनका ट्रीटमेंट करेंगे, हम कभी ये नहीं डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे कि हमें इसका करना है इलाज और दूसरे का नहीं। तो वो इस माइंड में इस पॉइंट के आते ही डिसाइड कर लेते हैं कि मैं इस वाउंडेड सोल्जर की हेल्प करूँगा, इससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि ये अमेरिकन है, लेकिन सबसे पहले ये ह्यूमन है, इंसान है। तो दोनों डिसाइड करते हैं और उसे अपने घर पर ले आते हैं। अब एक चीज़ और मैं बता देती हूँ कि उस टाइम पर वॉर चल रही थी तो सभी डॉक्टर्स की ड्यूटी लगी हुई थी वॉर फ्रंट पे, क्योंकि वहाँ पर जिन भी सोल्जर्स का इलाज करना होता था वहाँ सभी डॉक्टर्स वहाँ गए हुए थे। बट डॉक्टर सदाओ की ड्यूटी नहीं थी क्योंकि उनकी ड्यूटी एक जनरल के साथ थी और वो जनरल काफ़ी बूढ़े थे, काफ़ी बीमार रहते थे, एक दो बार उनको हार्ट अटैक भी आ चुका था। तो डॉक्टर सदाओ को स्पेशली पर्सनली उनको लुक आफ्टर करने के लिए उनकी ड्यूटी उनके साथ थी, क्योंकि वो डेथ बेड पे थे जनरल, उनको कभी भी वो पर्सनली जानते थे डॉक्टर सदाओ, उनकी बॉडी, उनका हेल्थ, सब कुछ, तो उनकी देखरेख में जनरल का ट्रीटमेंट चल रहा था, तो इसलिए डॉक्टर सदाओ की ड्यूटी वहाँ नहीं थी। तो आगे बढ़ते हैं। अब वो सोल्जर को, वाउंडेड सोल्जर को, घायल जो वो सिपाही था, उसको अपने घर ले आते हैं। अब जब बाकी सोल्जर, बाकी सर्वेंट्स उनके घर के, डॉक्टर सदाओ के घर पे काफ़ी सर्वेंट्स थे, वो जब ये ऑब्जर्व करते हैं कि यहाँ पर कोई आया है तो उनको थोड़ा सा स्ट्रेंज तो लगता है, क्योंकि यूनिफॉर्म से उन्हें भी शक होता है कि ये अमेरिकन सोल्जर है। और जब हाना, डॉक्टर सदाओ की वाइफ, जब वो एक मेड को कहती हैं कि इस सोल्जर का ये वाउंड क्लीन कीजिए, ये घाव साफ कीजिए, तो वो मेड जब पास से देखती है तो वो ये समझ जाती है कि ये अमेरिकन सोल्जर है, तो वो डिनाई कर देती है, रिफ्यूज़ कर देती है, मना कर देती है हाना को कि मैं अपने ENEMY की, मैं अपने दुश्मन की हेल्प नहीं करूँगी। और सब नौकर आपस में बातचीत शुरू कर देते हैं, उन्हें अच्छा नहीं लगता है कि ये लोग अमेरिकन ओरिजिन के एक आदमी को, उस सोल्जर को अपने घर पे हेल्प करने के लिए ले आए हैं। बट फिर भी हाना उस मेड को कुछ नहीं कहती है उसके मना करने पर, और हाना खुद ही गर्म पानी से उसको क्लीन कर देती है वाउंडेड सोल्जर को। और वो लोग सर्जरी भी उसको ऑपरेट करते हैं सोल्जर को, उसकी सर्जरी करते हैं और बुलेट रिमूव कर देते हैं। धीरे धीरे with in six seven days वो काफ़ी रिकवर कर जाता है सोल्जर। अब सेवन डेज़ के बाद डॉक्टर सदाओ के जो सर्वेंट्स हैं वो डॉक्टर सदाओ और हाना की फैमिली को छोड़ के चले जाते हैं। वो कहते हैं कि आप लोग एक ENEMY को हेल्प कर रहे हो, ENEMY को शेल्टर दे रहे हो, अपने दुश्मन को शेल्टर दे रहे हो, तो आप लोग तो फंसोगे ही, हम भी फंसेंगे। तो सर्वेंट्स खुद ही यूनिटी में, अपनी एकता में डिसाइड कर लेते हैं कि हम यहाँ काम नहीं करेंगे, हम यहाँ से चले जाएंगे। And after seven days they left the home, वो चले जाते हैं। अब दोनों हस्बैंड वाइफ थोड़ा सा वरीड हो जाते हैं क्योंकि हाउस होल्ड हेल्प उनकी सारी चली गई, घर के कामकाज करने वाले नौकर चले गए, तो वो थोड़ा सा वरीड फील करते हैं कि ये बाहर जाके कहीं सबको ना बता दें कि हमारे घर पे ENEMY है, हमने शेल्टर दिया हुआ है, हेल्प की हुई है एक ENEMY की, अमेरिकन इंसान की। अब इतने में ही दरवाजे पे नॉक करता है कोई और हाना बहुत घबरा जाती है, डॉक्टर सदाओ की वाइफ बहुत घबरा जाती है। तो वो डॉक्टर सदाओ को कहती है कहीं ऐसा तो नहीं कि सर्वेंट्स ने बाहर जाके पुलिस को बता दिया और पुलिस आई है। तो डॉक्टर सदाओ उसे कहते हैं कि कोई बात नहीं, आप शांत रहो, मैं जाके देखता हूँ। तो वो जब बाहर जाते हैं तो क्या देखते हैं कि जनरल का ही कोई अटेंडेंट वहाँ पर आता है और वो इन्फॉर्म करता है डॉक्टर सदाओ को कि जनरल को फिर से कुछ हेल्थ प्रॉब्लम हुई है, एक माइनर अटैक आया है, तो आप आइए और उनको देखिए। तो डॉक्टर सदाओ उनके साथ इमीडिएटली जाते हैं क्योंकि उनकी ड्यूटी भी जनरल के लिए ही है। तो वो जनरल के पास जाते हैं, उन्हें थोड़ा कंफर्टेबल करते हैं, जो ट्रीटमेंट, जो फर्स्ट एड देना होता है, स्टार्टिंग में ट्रीटमेंट के स्टार्ट करना होता है वो करते हैं। और जब जनरल थोड़ा अच्छा फील करते हैं तो वो उनसे बात करते हैं। जनरल वॉज वेरी हैप्पी, वो बहुत खुश होते हैं कि डॉक्टर सदाओ आप जैसे अच्छे डॉक्टर मेरा ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो मैं बहुत ही आ, मतलब टेंशन फ्री रहता हूँ कि आप मेरे साथ हैं। तो वो बहुत खुश होते हैं और वो कहते हैं कि डॉक्टर सदाओ आपको कभी भी कोई हेल्प चाहिए, कोई भी आपको प्रॉब्लम हो तो आप बेझिझक मुझसे कह सकते हैं। अब डॉक्टर सदाओ को लगता है ये बेस्ट टाइम है, ये मौका मैं हाथ से नहीं जाने दे सकता कि डॉक्टर अ, सोचते हैं कि मैं जनरल को सब सच बता देता हूँ कि ऐसे ऐसे मेरे घर पर एक अमेरिकन सोल्जर है और कैसे I just want to get rid of him, मैं कैसे उससे छुटकारा पा सकता हूँ। तो वो डिसाइड करते हैं जनरल को बताने के लिए और जनरल को सब सच बता भी देते हैं। अब जनरल सुनते हैं तो मन में सोचते हैं कि अगर मैं डॉक्टर सदाओ की कंप्लेंट करता हूँ अथॉरिटीज़ को तो डॉक्टर सदाओ को जेल हो जाएगी। और वो थोड़ा सेल्फिश हो जाते हैं, वो कहते हैं अगर डॉक्टर सदाओ को जेल हो गई तो मेरा ट्रीटमेंट कौन करेगा, क्योंकि मुझे तो सिर्फ इन्हीं पे ट्रस्ट है, मुझे इन्हीं पे विश्वास है, यही मुझे सबसे ज़्यादा फिट और हेल्दी रख सकते हैं। तो वो मन ही मन ये बात सोच लेते हैं और विचार करते हैं कि नहीं, मुझे तो किसी भी तरह डॉक्टर सदाओ को बचाना ही है। तो वो डॉक्टर सदाओ को सजेस्ट करते हैं, वो कहते हैं कि तुम बिल्कुल चिंता मत करो, तुम सिर्फ इतना करो कि आ, मैं कुछ आ, इसका असैसिनेशन करवा दूंगा अमेरिकन सोल्जर का। असैसिनेशन मीन्स कुछ किलर्स को हायर करके मैं इसको मरवा दूंगा, मर्डर कर देंगे इसका और किसी को पता भी नहीं चलेगा। तो डॉक्टर सदाओ भी एग्री कर लेते हैं क्योंकि वो भी काफ़ी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे थे, तो to just to get rid of the person he agrees. वो अपने आप कंसेंट दे देते हैं, अपनी हाँ कर देते हैं कि ठीक है आप ऐसा ही कीजिए। तो जनरल कहते हैं डॉक्टर सदाओ को कि आप अपने घर के डोर्स ओपन रखिएगा और जिस रूम में वो अमेरिकन सोल्जर है उसका डोर भी ओपन रखिएगा। असैसिन्स आएंगे, मीन्स वो किलर्स जिनको मैं हायर करूँगा वो आएंगे, उसको मार के चले जाएंगे रात के समय और किसी को कुछ पता भी नहीं चलेगा। तो ऐसा ही करते हैं। उस दिन डॉक्टर सदाओ घर आते हैं, डोर्स ओपन करके सोते हैं वो, लेकिन वो अपनी वाइफ से भी कुछ नहीं बताते हैं, इस सीक्रेट को वो हाना से भी शेयर नहीं करते हैं और वो डोर्स ओपन रखते हैं और ताकि असैसिन्स आए और हम लोग जब सो ही रहे हों वो अपना काम करके चले जाएं, और उस सोल्जर के रूम का डोर भी वो ओपन ही रखते हैं। तो पूरी रात वेट करते हैं, लेकिन अगले दिन जब वो मॉर्निंग में चेक करते हैं सोल्जर ठीक होता है, तो वो बहुत हैरान होते हैं कि पता नहीं आज ऐसा क्या हुआ कि असैसिन्स क्यों नहीं आए, जनरल ने नहीं भेजे। फिर वो सेकेंड नाइट फिर वेट करते हैं। अब सेकेंड नाइट को थोड़ा वियर्ड नॉइज़ या कुछ हसल एंड बसल, कुछ शोर सा सुनता है उन्हें रूम से। उन्हें लगता है कि असैसिन्स आ गए और वो मार के चले गए हैं अमेरिकन सोल्जर को। हाना उनसे पूछती भी है कि कुछ आवाज़ें आ रही हैं, कुछ शोर आ रहा है, तो वो हाना को कहते हैं कुछ नहीं कुछ नहीं, तुम ऐसे वरी मत करो, तुम सो जाओ, मैं देख लूँगा, क्योंकि उन्हें माइंड में ये लगता है कि असैसिन्स आ गए। अब नेक्स्ट मॉर्निंग वो फिर चेक करते हैं, अमेरिकन सोल्जर ठीक होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। वो फिर बहुत हैरान हो जाते हैं कि ऐसा कैसे हुआ। फिर वो थर्ड नाइट फिर से वही चीज़ रिपीट करते हैं, डोर्स ओपन रखते हैं कि आज शायद असैसिन्स आएंगे और किलर्स अमेरिकन सोल्जर को मार के चले जाएंगे। बट थर्ड नाइट भी कुछ नहीं होता है, वो वेट ही करते रह जाते हैं। मॉर्निंग में देखते हैं तो soldier was fit and fine, ठीक होता है। अब थर्ड नाइट के बाद मॉर्निंग में भी जब कुछ नहीं होता है तो उनके माइंड में एक चीज़ आती है, वो सोचते हैं कि मैं एक डॉक्टर होके, बीइंग अ डॉक्टर, मैं इतना अनएथिकल काम कैसे कर सकता हूँ, मैं कैसे किसी को मरवा सकता हूँ, क्योंकि मेरा भी हाथ है इसमें, मैं भी डोर्स ओपन छोड़ रहा हूँ, मेरी भी कंसेंट है, मैंने भी हाँ की है जनरल को कि हाँ आप मार दीजिए, तो इनडायरेक्टली मैं भी मर्डरर ही हुआ। तो बीइंग अ डॉक्टर उनकी ह्यूमैनिटी उनको अलाउ नहीं करती है ये काम करने के लिए, उनकी इंसानियत उनको अंदर ही अंदर, उनके अंदर का एंजल मना करता है ये काम करने के लिए। तो ऐसा होता है ना कि हर इंसान के अंदर एक एंजल होता है, एक डेविल होता है। एंजल अच्छे काम करवाता है एंड डेविल रॉन्ग काम करवाता है। तो उनके अंदर का एंजल उन्हें मना करता है। तो वो डिसाइड करते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए, मैं ये सीक्रेट रखूँगा और मैं इस सोल्जर को किसी ना किसी तरह यहाँ से भगा दूँगा, उसकी हेल्प करूँगा। तो यही डिसाइड करके वो एक बोट का अरेंजमेंट करते हैं, क्योंकि वो बीच के पास ही उनका घर था और उस बोट पर वो असेंशियल्स रखवा देते हैं और अमेरिकन सोल्जर से कहते हैं कि ये देखो सामने एक आइलैंड है जो नज़र आ रहा है, आइलैंड होता है टापू, सामने नज़र आ रहा है, तो वहाँ तक ये बोट तुम्हें ले जाएगी और उसके आगे तुम्हें कोई कोरियन शिप्स या कोरियन बोट्स वगैरह मिल जाएँगे और आगे का रास्ता तुम खुद मैनेज करो और देखो कि तुम्हें कहाँ जाना है। अब मैं इतना कर सकता हूँ, मैं आइलैंड तक पहुँचा दूँगा। ये कुछ टॉर्च, ये खाने पीने की चीज़ें, ये सब तुम अपने साथ रख लो। और हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना, वो उनको कहते हैं सोल्जर को डॉक्टर सदाओ कि आइलैंड पर आप कोई आग वाग मत जलाना, क्योंकि वहाँ पर हो सकता है आप पकड़े जाओ अगर आप आग जलाओगे या ऐसा कुछ करोगे तो। वहाँ पर अगर आपको कुछ चाहिए होगा, कोई हेल्प चाहिए होगी, तो ये टॉर्च को फ्लैश कीजिएगा, दो बार टॉर्च की लाइट फ्लैश कीजिएगा और मैं किस कुछ ना कुछ जो भी आपको थोड़ा बहुत एसेंशियल्स और रिक्वायर्ड होंगे तो मैं वो किसी बोट में आपके पास भेज दूँगा। तो इतनी मदद वो करते हैं, बोट भी अरेंज करते हैं, एसेंशियल्स भी अरेंज करते हैं और उन्हें बताते भी हैं कि वहाँ पर आप फायर वगैरह की हेल्प मत लेना क्योंकि धुएँ से पकड़े जाओगे। तो उसको वो बोट में भेज देते हैं। अब उसके बाद वो फिर जनरल से मिलने जाते हैं। ये बात ना हाना को पता होती है, ये ना ही वो जनरल को बताते हैं। अब वो जब जाते हैं तो जनरल उनसे बाय चांस वैसे ही पूछ लेते हैं कि डॉक्टर सदाओ उस सोल्जर का क्या हुआ जिसके बारे में आपने मुझे बताया था। तो डॉक्टर सदाओ कहते हैं general you didn't send assassins, आपने तो किसी को भेजा ही नहीं उसको मारने के लिए, आपने कहा था। तो जनरल एकदम से कहते हैं ओ यस, मैं थोड़ा बूढ़ा हो गया हूँ, एज हो गई है मेरी, तो मैं तो भूल गया कि मैंने तुम्हें ये कहा था कि मैं किसी को भेजूँगा, तो मैं तो भूल गया हूँ। तो वो कहता है, डॉक्टर सदाओ कहते हैं कि अब ज़रूरत भी नहीं है किसी को भेजने की, क्योंकि वो खुद ही सोल्जर कहीं भाग गया है। वो ये नहीं कहते कि मैंने उसे हेल्प की है भगाने में, मैंने अरेंजमेंट्स किए हैं, वो कहते हैं कि खुद ही भाग गया है, आपको भेजने की ज़रूरत नहीं है। तो in this way indirectly doctor Sadao help the enemy. उन्होंने इनडायरेक्टली, डायरेक्टली नहीं, किसी तरीके से उसे भगा दिया ताकि वो मरने से बच जाए। तो इसी के साथ चैप्टर फिनिश होता है। हालांकि ये चैप्टर बुक में बहुत लेंदी दिया हुआ है, बहुत ही लेंदी, बहुत छोटी-छोटी कुछ एक डिटेल्स हैं, बट मेजर जो थिंग्स हैं वो हमने इसमें डिस्कस कर ली हैं। I hope explanation आपको अच्छी लगी होगी। तो AVA CLASSES को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और लेसन के साथ। Have a nice day.